Welcome friends, स्वागत है आपके अपने भरोसेमंद YouTube channel employees latest news में। कर्मचारी पेंशनर की वेतन पेंशन बढ़ोतरी को लेकर दिलचस्प खुशखबरी। लोकसभा चुनाव से पहले कर्मचारी पेंशनर को लुभाने के लिए बड़ा ऐलान। पेंशन में पंद्रह प्रतिशत तक का बम्पर उछाल। तीन साल के लंबे संघर्ष के बाद आखिरकार कर्मचारी पेंशनर के लिए अट्ठारहवां बकाया भुगतान को लेकर बड़ा ऐलान। फिलहाल कर्मचारियों को मिल रहा है दो दशमलव पाँच सात फीसदी के हिसाब से वेतन पेंशन। तीन दशमलव छह आठ फीसदी होने पर न्यूनतम वेतन में बम्पर बढ़ोतरी। DA DR को लेकर latest update जानेंगे सभी खबरों को विस्तार से। सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि एक लाइक हमारी मेहनत का फल होता है। साथ में चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि कर्मचारियों, पेंशन भोगी और जवानों से संबंधित वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो चलिए जानते हैं खबरों को विस्तार से बिना किसी देरी के। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए आने वाले तेरह दिन जबरदस्त गुजरने वाले हैं। कर्मचारियों को इकतीस जनवरी का इंतजार रहेगा। इस दिन कर्मचारियों को साल 2024 की पहली गुड न्यूज मिलेगी। महंगाई भत्ते का नया आंकड़ा जारी होगा। इसके बाद जनवरी 2024 से कितना महंगाई भत्ता कर्मचारियों को मिलेगा, इस पर मोहर लग जाएगी। अच्छी खबर यह है कि महंगाई भत्ता पचास फीसदी मिलना लगभग तय है, क्योंकि पिछले आंकड़े तक की महंगाई भत्ता इसके करीब पहुंच चुका है। रिटेल सीपीआई और थोक महंगाई दर डब्ल्यूपीआई में जबरदस्त उछाल से इशारा मिल चुका है कि महंगाई भत्ते के आंकड़े में भी जबरदस्त उछाल देखने को मिल सकता है। ये कंफर्म हो चुका है कि कर्मचारियों को एक जनवरी 2024 से पचास फीसदी महंगाई भत्ता तो मिलेगा ही, अभी इक्यावन फीसदी मिलने से भी इनकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि दिसंबर एएसपीआई इंडेक्स के नंबर्स अभी बाकी हैं। अगर इंडेक्स में तेज उछाल आता है तो जनवरी में महंगाई भत्ता ये पचास दशमलव पाँच दो अंकों तक पहुंच सकता है। ऐसी स्थिति में महंगाई भत्ता इक्यावन फीसदी भी हो सकता है, लेकिन मौजूदा ट्रेंड्स को देखें तो पचास फीसदी कन्फर्म हो चुका है। इसमें चार फीसदी का इजाफा लगभग तय है। इकतीस जनवरी तक इंतजार करने पर ही तस्वीर साफ होगी। केंद्रीय कर्मचारी महंगाई भत्ते को कैलकुलेट करने वाला आंकड़ा आ गया है। एआईसीपीआई इंडेक्स के नवंबर 2023 के नंबर्स जारी हो गए हैं। इंडेक्स जीरो दशमलव सात पॉइंट की उछाल देखने को मिला है। कुल महंगाई भत्ते का स्कोर जीरो दशमलव छः जीरो फीसदी बढ़कर उनचास दशमलव छः आठ फीसदी पहुंच गया है। इस नंबर से इतना कंफर्म है कि आने वाले दिनों में केंद्रीय कर्मचारियों को पचास फीसदी महंगाई भत्ता मिलेगा, लेकिन एक्सपर्ट इस बात से भी इनकार नहीं कर रहे हैं कि अभी एक उछाल बाकी है। रिटेल और थोक महंगाई अपने उच्चतम स्तरों पर है। अगर एएसपीआई भी तेज उछाल दिखाता है तो इसमें पाँच फीसदी के इजाफे से भी इनकार नहीं किया जा सकता। जनवरी 2024 से केंद्रीय कर्मचारी को पचास फीसदी DA मिलेगा, लेकिन इसके बाद महंगाई भत्ते को जीरो कर दिया जाएगा। इसके बाद महंगाई भत्ते की गणना जीरो से शुरू होगी। पचास फीसदी DA को कर्मचारी बेसिक सैलरी में जोड़ दिया जाएगा। मान लीजिए अगर किसी कर्मचारी के पे बैंड के हिसाब से न्यूनतम बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये है तो पचास फीसदी का नौ हज़ार रुपये उसकी सैलरी में जोड़ दिया जाएगा। एक फरवरी 2024 को केंद्र की मोदी सरकार का अंतरिम बजट पेश होना है। लोकसभा चुनाव से पहले वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण अंतरिम बजट पेश करेंगी। चूंकि यह मोदी सरकार के दूसरे कार्यकाल का आखिरी बजट है, ऐसे में माना जा रहा है कि इस बार कई हर वर्ग के साधने के लिए लोक लुभावन घोषणा की जा सकती है। इसमें फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाने और आठवें वेतन आयोग को लागू करने पर विचार किया जा सकता है। साथ में अठारह माह बकाया भुगतान को लेकर बड़ी चर्चा हो सकती है। इससे कर्मचारी की बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये से बढ़कर छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगी। दरअसल वर्तमान में केंद्रीय कर्मचारी को फिटमेंट फैक्टर दो दशमलव पाँच सात है और बेसिक सैलरी अठारह हज़ार रुपये है। लंबे समय से केंद्र सरकार के कर्मचारी फिटमेंट फैक्टर को तीन दशमलव छः आठ तक की बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। ऐसे में माना जा रहा है कि बजट में अड़तालीस लाख ज़्यादा केंद्रीय कर्मचारियों की बेसिक सैलरी में वृद्धि को लेकर कोई बड़ा ऐलान हो सकता है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो केंद्र की मोदी सरकार 2024 में आगामी लोकसभा चुनाव को देखते हुए बजट सत्र में कर्मचारी फिटमेंट फैक्टर पर फैसला ले सकती है। सात वेतन आयोग के तहत कर्मचारियों को फिटमेंट फैक्टर तीन दशमलव जीरो जीरो या फिर तीन दशमलव छः आठ फीसदी तक किया जा सकता है। हालांकि अभी तक आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है। अगर फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाया जाता है तो कर्मचारी का न्यूनतम वेतन इक्कीस हज़ार रुपये या छब्बीस हज़ार रुपये हो जाएगा। आगे बात करते हैं पेंशन बढ़ोतरी को लेकर आई latest update की। केंद्र और राज्य सरकार की तरफ से लाखों पेंशनर को समय समय पर कई तोहफे दिए जाते हैं। अब राज्य सरकार ने पेंशनर को एक अच्छी खबर सुना दी है। अब से साल में दो बार आपकी पेंशन में इजाफा होगा। जुलाई महीने में आपकी पेंशन पाँच फीसदी और जनवरी महीने में दस फीसदी का इजाफा होगा। यानी कि इस हिसाब से कर्मचारी की पेंशन में हर साल पंद्रह फीसदी का इजाफा होगा। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि इसका फ़ायदा राज्य सरकार के कर्मचारियों को होगा। आपको बता दें कि राजस्थान सरकार ने न्यूनतम आय गारंटी कानून को लागू कर दिया है। देश में राजस्थान पहला ऐसा राज्य बन चुका है जिसने इस कानून को लागू किया है। इस गारंटी कानून के जरिए पेंशन में हर साल बढ़ोतरी होगी। इसके साथ ही सामाजिक सुरक्षा पेंशन की भी गारंटी होगी। राज्य सरकार ने बताया कि कर्मचारी की पेंशन में हर साल दो किस्तों में इजाफा होगा। जुलाई महीने में पेंशन में पाँच फीसदी का इजाफा होगा और वहीं पर दस फीसदी का इजाफा जनवरी महीने में किया जाएगा। पेंशनधारी को पेंशन लेने के लिए एक साल बाद ही बढ़ोतरी होगी, यानी मंजूरी की तारीख एक वर्ष के बाद ही पंद्रह फीसदी बढ़ोतरी की जाएगी। इसके अलावा राज्य सरकार ने बताया कि मनरेगा के तहत आपको अतिरिक्त रोजगार भी मिलेगा। अब से आपको 25 दिन का एक्स्ट्रा रोजगार मिलेगा। जी हाँ, अब आप 125 दिन काम कर सकेंगे। अगली खबर की बात करें तो केंद्र सरकार ने 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक का कुल 18 महीने तक का DA DR की किस्तें रोक रखी थी, जिसका भुगतान अभी तक नहीं किया गया है। इसके भुगतान की मांग लंबे समय से की जा रही है। साथ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भी मांग पत्र में भेजा गया है। नेशनल काउंसिलिंग स्टाफ साइट की बैठक में एनसीजेसीएम महासंघ के महासचिव श्री शिव गोपाल मिश्रा ने यह मुद्दा उठाया। उन्होंने यह भी मांग की कि सरकार सभी कर्मचारियों को उनके खाते में जल्द बकाया राशि का भुगतान करे, नहीं तो कर्मचारी और पेंशनभोगी आंदोलन के लिए बाध्य हो जाएंगे। नेशनल काउंसिल स्टाफ साइट का प्रतिनिधित्व करते हुए श्री शिव गोपाल मिश्रा ने कैबिनेट सेक्रेटरी से अनुरोध किया कि 18 महीने के बकाया DA का भुगतान अभी तक नहीं किया गया है, उसे जल्द से जल्द सभी कर्मचारी और पेंशनधारकों को खाते में भेजा जाए। इस पर कैबिनेट सेक्रेटरी ने आश्वासन दिया कि जल्द ही नए साल का बकाया DA Arrear कर्मचारियों और पेंशनधारकों को खाते में डाला जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि केंद्र सरकार ने कोरोना के दौरान कर्मचारियों का DA भुगतान रोककर पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए बचाए थे।
इसका उपयोग कोरोना में किया गया था, क्योंकि कोरोना काल में सरकार की वित्तीय स्थिति काफ़ी खराब हो गई थी, इसलिए ये भुगतान रोककर इसका इस्तेमाल कोरोना महामारी में किया गया था। लेकिन अब जब देश की आर्थिक स्थिति में सुधार हुआ है, जीडीपी कलेक्शन अच्छा हुआ है, सभी कर्मचारी और पेंशनधारक को खाते में रुकी हुई राशि का भुगतान किया जाना चाहिए, क्योंकि यह एक बहुत बड़ी रकम है और सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से Arrear को रोका नहीं जा सकता, इसलिए अपना पैसा पाना सभी कर्मचारियों का अधिकार है। केंद्र सरकार ने कोरोना महामारी के दौरान जनवरी 2020 से 2021 तक कुल अठारह महीने के डी Arrear और डीआर की तीन किस्तें रोकी थी। केंद्र सरकार कर्मचारी पेंशन भोगियों को अठारह महीने बकाया भुगतान को लेकर संसद के बजट सत्र में ये मान लिया था कि इसको लेकर कर्मचारी संगठन की ओर से आवेदन प्राप्त हुए हैं, लेकिन सरकार इसका भुगतान नहीं करेगी। इस पैसे का उपयोग कोरोना काल में कर लिया गया था, इसलिए भुगतान करने का कोई सवाल उत्पन्न नहीं होता। लोकसभा चुनाव को देखते हुए कर्मचारी यूनियन केंद्र सरकार के ऊपर दबाव बना रहा है। इस समय देश की आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी है, ऐसे में इसका भुगतान किया जाना चाहिए। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो उम्मीद ये लगाई जा रही है कि सरकार जल्द ही लोकसभा चुनाव से पहले सभी केंद्रीय कर्मचारी पेंशन भोगियों के बकाया अठारहवां बकाया Arrear का भुगतान जल्द से जल्द करने जा रही है। आगे बात करते हैं केंद्रीय कर्मचारियों को नए साल की पहली छमाही यानी जनवरी जून की अवधि के लिए महंगाई भत्ते का इंतजार है। इसी बीच पश्चिम बंगाल की सरकार ने एक जनवरी 2024 से अपने कर्मचारी के भत्ते को बढ़ा दिया है। वैसे तो पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने DA बढ़ोतरी का ऐलान दिसंबर में ही कर दिया था, लेकिन अब सरकार ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। दिसंबर महीने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने कहा था कि मैं घोषणा करती हूं कि राज्य सरकार के सभी 14 लाख कर्मचारी, सभी कॉलेजों, स्कूलों और विश्वविद्यालयों के शिक्षण और गैर शिक्षण कर्मचारियों, सभी प्राइवेट और सरकारी उपक्रमों के कर्मियों, पेंशन भोगियों का DA 4% बढ़ाया जाएगा। ममता बनर्जी ने कहा था कि DA बढ़ोतरी के लिए उनकी सरकार को 2400 करोड़ रुपए का अतिरिक्त खर्च वहन करना होगा। केंद्र की मोदी सरकार ने महिला केंद्रीय कर्मचारियों को बड़ी राहत दी है। महिला सरकारी कर्मचारी अब अपने बच्चों को फैमिली पेंशन के लिए नॉमिनेट कर सकती हैं। पुराने नियम के तहत कोई भी महिला कर्मचारी पति को ही नॉमिनेट कर सकती थी। सरकारी कर्मचारी के निधन के बाद सबसे पहले फैमिली पेंशन स्पाउस को यानी पति या पत्नी को मिलता था, उसके बाद बच्चों को फैमिली पेंशन मिलने की बारी आती थी। कार्मिक लोक शिकायत एवं पेंशन मंत्रालय ने बताया कि सीसीएस रूल्स 2021 के नियम 50 के सब रूल 9 के मौजूदा प्रावधान के मुताबिक यदि किसी मृत सरकारी कर्मचारी पेंशन भोगी के पति पत्नी परिवार में है तो पहले पति या पत्नी को पारिवारिक पेंशन दी जाती थी। मृतक सरकारी कर्मचारी पेंशन भोगी के पति या पत्नी पारिवारिक पेंशन के लिए अपात्र होंगे।